हेलो दोस्तों आशा करते हैं कि आपने काला जादू के सीरीज वाला वीडियो नमबर वन देखा होगा जिसमें हमने बताया है कि क्या आपके लाइफ में प्रॉब्लम्स का कारण काला जादू तो नहीं तो यह है पार्ट टू वीडियो जिसमें हम बात करेंगे कि अगर आपके उपर काला जादू का प्रभाव है उस प्रभाव से आप कैसे निकल सकते हैं आखिर काला जादू का उद्देश्य क्या है इसका उद्देश्य है आपके मन पे काबू क्योंकि दिमाग स्थूल होता है और मन सुक्ष्म होता है और सुक्ष्म एनरजी से इस सुक्ष्म रुपी मन पे काबू पाया जा सकता है वो कैसे करते हैं मन पे कबजा इसके बारे में हमने लास्ट वीडियो में बात किया है आप अपने मन से शासित होते हैं केवल वही व्यक्ति जो आध्यात्म के मार्ग में चलके अपने मन को काबू में रखा हो वो ही completely black magic के effect से बाहर रह सकता है मन पर काबू करने का प्रयास किया जाता है जिसमें काले जादूगर जो होते हैं black magic के प्रभाव से mind पे control कर लेते हैं दुनिया की अधिकांश आबादी बहुत हद तक मन से शासित होती है और इसी लिए काले जादू का काम आसान हो जाता है उनका बस उद्देश्य होता है दिमाग और मन पे निशाना बनाना और उसको नियंतरन करना एक बार जब मन पर कबजा कर लिया जाता है तब धीरे ही धीरे कटपुतली के तरह उस व्यक्ती के थौट प्रोसेस के साथ खिलवार किया जाता है और धीरे धीरे वो व्यक्ती कटपुतली नाच करने लगता है काला जादूगर अपने नेगटिव उर्जा से बुरे आत्माओं को भूत आत्माओं को और ऐसे आत्माओं की नकारात्मक उर्जा से आपकी माइंड पर एफेक्ट करते हैं तो क्या-क्या परिस्थितियां हो सकती है और क्या-क्या संभावनाएं हो सकते हैं थोड़ा सा astrology और जोतिश के बारे में बात करके आगे बढ़ेंगे जिन लोगों की कुड्ली में चंदरमा की स्थिती कमजोर होती है वो काले जादू के प्रती जादा समवेड़न शील या sensitive होते हैं अगर लगन के स्वामी कमजोर होते हैं और छटे आठवे या बारवे घर में होते हैं और चंदरमा जिसकी 6th, 8th और 12th हाउस में है और अगर वो राहू के साथ हैं तो काला जादू का प्रभाव ऐसे लोगों में जादा होता है अगर कमजोर चंदरमा शनी के साथ है तो ऐसा व्यक्ती में भी काले जादू का एफेक्ट जादा होता है लोग मुखता राहू केतू शनी के दशा के दौरान काला जादू के जादा शिकार होते हैं और इससे निकलने के भी बहुत सारे उपाए हम आगे डिस्कस करेंगे जब राहू और केतू लगन में हो या राहू केतू की महादशा चलती हो तब भी नकारात्मक उर जाए जादा प्रभावशील होती है तो काला जादू का एफेक्ट किस पे ज़ादा होता है दोस्तों ये जानना जरूरी है जो लोग नौनवेज खाते हैं जो लोग शराब और गाजा भांग का सेवन करते हैं जो लोगधार्मिक जीवन नहीं व्यतीत करते हैं और आध्यात्म से उनका कुछ लेना देना नहीं वो ही ब्लैक मैजिक के अधिक शिकार होते हैं अब हम सीधे आ जाते हैं प्रॉब्लेम पे डिसकस नहीं करके इसका सल्यूशन्स क्या है तो काला जादू के प्रभाव से बाहर निकलना कोई बड़ा मुश्किल बात नहीं जितना आप अध्यात्मिक होंगे और जितना आप धर्म का पालन करेंगे पर मात्मा के आगे किसी की भी हस्ती नहीं चलती तो पहला है घर में गोमूत्र का छिड़काओं शास्त्रों के अनुसार गोमूत्र एक ऐसा पवित्र पदार्थ माना गया है जिससे वातावरन की शुद्धी होती है और नकारात्मक उर्जा नश्ट होती है गोमाता में सारे देवताओं का वास होता है और गोमाता से प्राफ्त वस्तु अत्यंत पवित्र होती है किसी भी प्रकार का जादू टोना या बुरे नजर के प्रभाव में गोमुत्र का सेवन करना चाहिए और ऐसे करने से सकारात्मक उर्जा आपके अंदर प्रवावित होने लगती है नियमिक तुरूत्वे भगवान के हनुमान चालिसा का पाठ करना या शनिवार को हनिमान जी के मंदिर जाना सुन्दर कांड का पाठ करना ये सब से काली और बुली नजर जरूर उतरती है अगर आप अच्छे पैसे कमा रहे हैं और आपका बिजनस अच्छा चल रहा है और अचानक से आप देखते हैं कि उसमें ब्रेक लग जा रहा है तो शनिवार के दिन रोटी बना कर उसमें सरसो तेल लगा कर काले कुट्टे को अगर आप खिलाते हैं तो बहुत फाइदा होता है दोस्तों, spirituality in this world answers the why of things and science in this world answers the how of things हर चीज के पीछे reason है क्योंकि we are governed by planets, rashis and nakshatras तो ये आप बिलकुल मत सोचिएगा कि ये superstition है काले कुट्टे को खिलाना, रोटी खिलाना and all this there are scientific reasons behind each and everything क्योंकि every planet has a representative, every deity has a wahan and every food has a color and every food has a property तो इसके scientific facts में जाएंगे तब तो वीडियो घंटो लंबा हो जाएगा तो थोड़ा सा विश्वास रखते हुए इसको आप practice कीजिए और देखिए आपके जीवन में फरक पड़ता है कि नहीं कुट्टे को रोटी खिलाना कोई खराबा तो है नहीं कम से कम खिलाके तो देखिए मेलोडी खाओ, खुद जान जाओ आप किसी के बुरी नजर के शिकार में हैं तो कच्चे दूद का इस्तमाल करें गसित व्यक्ति के उपर उसके सर पे साथ बार उसको घुमा के क्लॉकवाइज उस दूद को काले कुट्टे को पिला दें तो सारा तांतरिक क्रिया कट जाता है घर में खाना खाने के बाद एक मिट्टी के दिये में सरसों को लेके कपूर के साथ अगर आप जलाएंगे तो नेगेटिव उर्जा तुरंत कटती है क्योंकि कपूर में शुद्धता होती है हर दिन भोजन में हींग का सेवन जरूर करें हींग के सेवन से भी पॉजिटिव उर्जा बढ़ती है रात में अगर आप नदी, चौराह, तलाब या शमशान घाट को पार कर रहे है तो हमेशे आप भगवान का स्मरन करते हुए और नाम जब करते हुए यात्रा कीजिए इससे पवित्रता रहती है और नेगेटिव उर्जा आपको एटैक नहीं करती है ध्यान रखे, किसी भी पेड के नीचे पिशाब न करें सूर्य देवता को देखते हुए उस डियरेक्शन में पिशाब कभी नहीं करना चाहिए ये सब के भी बहुत नियम है तो ध्यान रखते हुए एक खाली जगा पे पिशाब करना बेटर है रात को सोते समय कभी भी भूत, पिशाच, वेताल, ब्रह्मराक्षष की चर्चा न करें इससे ऐसे नेगेटिव ओर्जा वाले आत्माए एक्टिवेट हो जाते हैं आपको कोई तांत्रिक क्रिया करके परिशान कर रहा है और दुकान का कारोबार एफेक्ट हो रहा है तो पीपल के व्रिक्ष के पांच पत्ते तोड़ ले और इसके सार पान के पत्ते डंटी वाले पान के पत्ते को लेके एक लाल धागा में पिरो ले और अपने दुकान के पूर्वदिशा में बाद दे तो उपर से किया गया सारा तांत्रिक्रिया कट जाता है अपने घर को बिलकुल साफ सुत्रा और पवित्र में रखे हर दिन पूजा अर्चना होनी चाहिए पीप धूप जलना चाहिए भगवान के यहां घंटी बजनी चाहिए और शंकनान होना चाहिए जिस घर में पूजा होती है तुलसी में जल चड़ता है जिसमें पवित्रता होती है जिसमें अलग-अलग पाठ होता है जिसमें पवित्र नाम उचारन होता है ऐसे जगा पे भूत प्रेत बाधाएं कभी भी नहीं रहती और positive उर्जा से ऐसा घर ओत प्रोत रहता है अगर आपका घर साफ सुत्रा नहीं है और मकडी के जाले दिख रहे हैं तो तुरद मकडी के जालों को हटा देना चाहिए अपने घर में नमक पानी का छिड़काव करना चाहिए और पोचे में नमक युक्त जल को यूज करना चाहिए गोमुत्र मिला के और नमक को शीशेड के कंटेनर में डाल के घर के कोनों में रखना चाहिए और नमक का छिड़काव घर के कोनों में नमक पानी का छिड़काव करना चाहिए जिससे नेगटिव उर्जा कंट्रोल में रहता है सप्ता में एक बार घर के किनारों और कुनों में नमक पानी का छिड़काव करें प्रति दिन सूर्य उदहे के समय ब्रह्म मुहर्त में पीपल को जल अर्पित करें और नियमित रूप से गाई, कववे, पक्षी और कुतों को भोग लगाया हुआ भोजन कराएं प्रानायम करके कुछ दिन उपवास करके बहुत सात्विक भोजन करने से भी काला जादू का एफेक्ट कटता है याद रखिएगा दोस्तों, जब आप नॉन विजिटेरियन, शराम और मास लेते हैं तो आपके शरीर के चारो तरफ ओजन लेयर की तरह एक प्रोटेक्टिव औरा होता है और उस औरा में छेद होते हैं ये छेद से entities, English language में इसको बोलते हैं entities आपके सुक्ष्म शरीर पे एटैक करते हैं तो कभी भी alcohol या non-veg न लें जिससे आपका औरा कटता है शरीर को शुद करें, यदि आप सब्ता में ये अभ्यास करते हैं शरीर की शुद्धी, मन की शुद्धी, वचन की शुद्धी और विचार की शुद्धी तब भी negative उर्जा आपके उपर हावी नहीं हो सकता है अपने पूरवजों को और अपने कुल देवी होते हैं उनको हमेशा प्रसन रखना जरूरी है ग्राम देवता, स्थान देवता, इश्ट देवता ये सबका वास्तु देवता, सबका रोल होता है जिससे काला जादू का effect आपके घर पे कम से कम हो नकारात्मक शक्ती से हमेशा बचे रहने की जरूरत है अगर आपको किसी नकारात्मक शक्ती से बचना है तो ब्रह्म मोहुर्थ में उटकि हरी कृष्णा का जाप करना नरसिंग कवच पढ़ना गजेंदर मोक्ष स्तोतरम पढ़ना नरसिंग कवच पढ़ना नरसिंग आरती करना मंगल आरती करना गीता पाठ करना भागवत पाठ करना ये सबसे बहुत benefit होता है ब्रहम महुर्त में उटने के बाद, स्नान करने के बाद पूजा जाप करना चाहिए और मंत्रो चारन करना चाहिए यदि परिवार में सुक शांती का अभाव है परिवार में कलेश बढ़ रहे हैं ऐसे माना जाता है खारे पानी से स्नान करने से औरा या आभा शुद होती है और नकारात्मक उर्जा दूर जाती है इसलिए कहा जाता है कि अगर कैंसर पेशेंट भी रेगुलरली समुद्र स्नान करे तो उसको बहुत benefit होता है तो इसलिए कभी भी जल में आप नमक डाल के तब स्नान करें तो इससे नेगेटिव उर्जा कटती है और बरतन में आधा किलो कच्चे गाय का दूद उसमें शहद मिला के अगर आप घर को पोचते हैं और छट से लेकर नीचे रूम और हर रूम में गायतरी पार्ट या हनुमान चालिसा का पार्ट करते हुए दूद का छिड़काव करते हैं तब भी बहुत benefit होता है रविवार को सुभा काले धतूरे के जड़ को दाहिनी भुजा पर बालने से भी काला जादू का effect कम होता है तो दोस्तों मैंने काफी सारे उपाय आप लोग को बताए घर के मुख्य दुआर के पास सफेद आख का पौधा लगाए यह हमेशा आत्माओं और काले जादू से रक्षा करती है यह जो भी उपाय बताया जा रहा है यह कोई सुपरस्टिशन नहीं है आप अगर वेद पुरान और शास्त्र को डीपली पढ़े तो हर चीज के पीछे scientific reason है और मैं एक MBBS MD, Professor and Head of Department होते वे भी यह सब आपको बता रहा हूँ क्योंकि इस पे enough research किया गया है रविवार के दिन स्नान करने के बाद आठ तुलसी के पत्ते, आठ काली मिर्श और सहदेवी का जड़ को एक काले कपड़े में छोटे से थैली में बाद कर गले में धारन करने से भी नजर दोश से मुक्ती मिलती है घर में रात्री भोजन करने के बाद देवस्थान या पवित्रस्थान पे एक कटोरी में कपूर और लौंग को जलाने से भी आधिदेविक कष्टों और भोतिक कष्टों से मुक्ती मिलती है प्रेत बादा दूर करने के लिए पुष्य नक्षत्र में धतूरे के पौधे की जड़ को जड़ सहित उखाड कर धर्ती में दबा दें ताकि जड़ वाला भाग उपर रहे और पूरा पौधा धर्ती में समा जाए इस उपाय से घर में अशान्ती नहीं रहती और व्यक्ती को सुख शान्ती का अनुभव होता है अशोक व्रिक्ष के साथ पत्ते मंदिर में रखकर पूजा करें जब वे सूख जाए तो नए पत्ते रख दें और पुराने पत्तों को पीपल के पेड़ के नीचे रख दें यह क्रिया नियमत रूप से करने से घर में भूत प्रेत न समेशा रुकावट हो जाती है अगर आप जो भी जाप कर रहे हैं उसको करते रहे हरे कृष्ण के जाप से शुद्ध कृष्ण प्रेम और कृष्ण भावना और भगवत धाम जाने में मदद मिलता है और यह अलग-अलग जो अलग मंत्र हैं इसके भी स्पेसिफिक कारण है और इससे नेगटिव उर्जा कटती है इसके अलावा दुर्गा सब्तशटी का पाठ दुर्गा कवचम नरसिंग अश्टकम नरसिंग आरती नरसिंग वंदना करने से भी बहुत लाब होता है जिस घर में यग्य होता है जिस घर में पूझा पाठ होता है और हवन सामगरी जैसे लोबाल और नारियल का खस ये सब जलाया जाता है तो समझे कि वहाँ पे नेगटिव उर्जा कभी भी एफेक्ट नहीं होती है तो अगर एक लाइन में बोला चाहे तो परमात्मा का सहारा लीजिए परमात्मा को आत्मस समर्पन कीजिए और ऐसा करने से काले जादू का प्रभाफ बिलकुल नहीं होगा जब परमात्मा सामने होते हैं तो किसी की हस्ती नहीं चलती आप लोगों को की ये वीडियो कैसा लगा इसको कमेंट्स में जरूर आप लोग लिखें और कोई भी प्रश्न हो तो जरूर पूछें आपको बहुत-बहुत धन्यवाद जरूर आपक कोㄮ हुआ